Hello my dear friends, welcome to our YouTube channel. मेरा नाम है Mayuri Bhagwani और आज की डेट है 4 अगस्त। 4 अगस्त के साथ साथ 3 अगस्त यानी कि कल के भी जो एडिटोरियल हैं उनको आज हम एनालाइज करेंगे। इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स ही एनालाइज करती हूँ। देखो मैं इसमें जो पॉलिटिकल नेचर के होते हैं या जो रिपीटेड होते हैं उनको हम यहाँ एनालाइज नहीं करते हैं। तो यहाँ पे फोर्थ एंड थर्ड अगस्त के the Hindu के और इंडियन एक्सप्रेस के जो भी इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स होते हैं उनको हम यहाँ पे आपके लिए लेकर आते हैं विथ आंसर राइटिंग प्रैक्टिस। तो आपसे गुजारिश यही है कि आप इसका भरपूर फ़ायदा उठाओ, क्योंकि मैं जितनी मेहनत कर रही हूँ मैं चाहती हूँ उतनी मेहनत आप भी करो और आप अपनी मेंस की तैयारी यहाँ से ही शुरुआत कर दो उसकी, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं इस editorial analysis की। और मैं आपको बता दूँ कि देखो इस वीडियो के एंड में आपको मेंस का क्वेश्चन मिलेगा जिसको आपको प्रैक्टिस करना है। तो आप इस पूरे वीडियो को ज़रूर देखना, एंड में जो क्वेश्चन मिले उसे अटेम्प्ट ज़रूर करना, उसे लिखना ज़रूर और भेजना है Telegram ग्रुप पे। कौन सा ग्रुप है मैं बताऊंगी। और एक चीज़ क्लियरली आप लोग समझो कि देखो मेरे लिए हर आंसर पे फीडबैक देना पॉसिबल नहीं होता, बहुत सारे आंसर्स आते हैं, ठीक है। तो मेरे लिए हर आंसर पे एक एक का फीडबैक देना पॉसिबल नहीं होता, टाइम की भी कमी है और बहुत एफर्ट भी लगता है उसमें। तो इसीलिए मैं कोशिश करती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा आंसर्स के फीडबैक दे पाऊँ, लेकिन मुझसे मुझे आपसे चाहिए एक हेल्प। आपसे हेल्प ये चाहिए कि आप लोग एक दूसरे का पीयर रिव्यू करो, ठीक है। जो भी आंसर्स आप देखते हो उन सबको अपनी साइड से रिव्यू दो, अपनी साइड से फीडबैक दो। इससे आप क्या होगा, इससे एक तो आपका भी कंटेंट बिल्ड होगा, आपको दूसरों के आंसर्स देख के उनसे सीखने की प्रेरणा मिलेगी, ओके। तो जो भी लोग एक दूसरे का आंसर पीयर रिव्यू करेंगे उनका फीडबैक मैं डायरेक्टली दूंगी। मैं एनालाइज सभी के आंसर्स को करती हूँ और उसी के बेसिस पे मैं आपको बेस्ट आंसर दिखाती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ये तीनों चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। आगे बात करते हैं। आप लोग मुझसे इन सभी मीडियम्स के थ्रू कनेक्ट कर सकते हो। ये हमारा चैनल है जिसपे आपको इन लेक्चर्स की pdf मिलती है, जो भी मेरी साइट से अपलोड्स होते हैं, जो भी मेरी साइट से जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है वो यहाँ पे मिलती है आपको। और अगर आप आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करना चाहते हो, डिस्कशंस में इन्वॉल्व होना चाहते हो अपने पीयर ग्रुप के साथ, तो आप इस चैनल को ज्वाइन करो। इसी चैनल पे आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करके आपको अपने मेंस के आंसर्स भेजने हैं। तो Mayuri Bhagwani UPSC आप Telegram पे सर्च करोगे, बड़ी आसानी से मिल जाएगा। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। इसके अलावा मेल, इंस्टाग्राम और Twitter के थ्रू भी आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हो। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। कल का जो मैंने लास्ट आपसे क्वेश्चन पूछा था वो दिखा देती हूँ। Analyze the advantages and disadvantages of using mother tongue for higher education in India. 150 words में आपको ये लिखना था। अब आज दुविधा ये हो गई कि मैं एक के बाद एक आंसर सारे रिव्यू करें आज तो मैंने आंसर्स, तो एक के बाद एक आंसर्स पढ़ रही थी और एक के बाद एक मुझे बेस्ट आंसर्स मिलते जा रहे थे। तो सबसे अच्छा आंसर जो मुझे लगा वो याचिका का लगा।
ऑल्दो इन्होंने थोड़ी सी यहाँ पे वर्ड लिमिट ब्रीच करी है, लेकिन जो मोस्ट कॉम्प्रहेंसिव आंसर मैं बोलूँगी वो इनका था। इसके अलावा सानिया और प्रतीक का भी आंसर काफ़ी अच्छा था, one of the best answers जो हैं इन दोनों के भी थे। तो आप लोग इन सभी के आंसर्स ज़रूर देखना अगर आपको जानना हो कि कैसे आंसर लिखने हैं। मैं आपको बेसिकली बता देती हूँ, जब इस तरह के क्वेश्चन आते हैं जहाँ आपसे सीधे एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज पूछा है तो आपको कोई दिमाग नहीं लगाना है स्ट्रक्चरिंग में। सिंपल सा पहले एक इंट्रोडक्शन देना है कि मदर टंग को लेकर मदर टंग को लेकर क्या रीसेंट यहाँ पे इशू चल रहा है, क्या करंट में क्या है, क्यों ये क्वेश्चन पूछा गया होगा, आपको बस ये इंट्रोडक्शन देना है, ठीक है। जैसे अभी न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है, हमारे होम मिनिस्टर जी ने यहाँ पे बोला है कि भाई मदर टंग में हायर एजुकेशन करेंगे, तो ये सारी चीज़ें आपको इंट्रोडक्शन में लिखनी है। उसके बाद सीधे आ जाना है एडवांटेजेस ऑफ मदर टंग, फिर आ जाना है सीधे डिसएडवांटेजेस ऑफ मदर टंग। इसमें यहाँ पे पॉइंटर्स लिखो, पैराग्राफ लिखो, जैसे आपको अच्छा लगे। और एंड में कंक्लूजन में आपको देना है यहाँ पे एक वे फॉरवर्ड कि आगे क्या होना चाहिए, आपके हिसाब से बेटर तरीका क्या है आगे बढ़ने का। ओके, तो ये वे फॉरवर्ड आपको देना है। इतना सिंपल सी यहाँ पे स्ट्रक्चरिंग है, कोई ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। लेकिन हाँ, ये याद रखना कि पॉइंटर्स जो हैं, अगर पॉइंटर्स में लिख रहे हो या पैराग्राफ में लिख रहे हो, डायमेंशंस जितने ज़्यादा कवर्ड होंगे ना उस इंसान को उतने ज़्यादा नंबर मिलेंगे, उतने ज़्यादा स्कोर्स करेगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे मैं याचिका का आंसर आपको दिखा रही हूँ। यहाँ पे देखो इन्होंने इंट्रोडक्शन दिया है, इसमें इन्होंने न्यू एजुकेशन पॉलिसी की बात करी है, ठीक है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की बात करी है। उसके बाद जो हमारे होम मिनिस्टर जी ने भी जो बताया था कि इंजीनियरिंग मेडिकल वगैरह में मदर टंग से आप पढ़ाई कर सकते हो, हायर एजुकेशन की, वो मेंशन किया है। एडवांटेजेस में देखो इनके कितने सारे पॉइंटर्स हैं, कितने सारे डायमेंशन हैं, और सारे डायमेंशन एक दूसरे से अलग अलग हैं। डिसएडवांटेजेस में भी आप देख सकते हो। इसके अलावा डिसएडवांटेजेस के अलावा इन्होंने कुछ चैलेंजेस भी बताए हैं, ठीक है। इस तरह का एक डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन भी हो गया, वे फॉरवर्ड भी बता दिया। अब देखो वे फॉरवर्ड में इतना बड़ा वे फॉरवर्ड लिखने की जरूरत नहीं है, इसमें बस ये आप इसको कट शॉर्ट करो और इसमें कोई भी एक पॉइंट लिखो और साथ में कंक्लूजन ऐड करो। ये इतने बड़े बड़े वे फॉरवर्ड लिखने की आपको ज़रूरत नहीं है। अगर आप ये भी कट शॉर्ट कर दोगे ना तो भी आपकी वर्ड लिमिट ब्रीच नहीं होगी, ओके। तो इत, या ये आप कर सकते हो, या फिर अगर लिखना ही है तो बहुत शॉर्ट में एक एक सेंटेंस में उसको लिखो। याद रखना short sentences is the key, okay. Short sentences, बहुत बड़े बड़े लिखोगे तो डायमेंशन ज़्यादा कवर नहीं कर पाओगे, ओके। आगे बात करते हैं। पहला आज का editorial है reaping the demographic dividend. Demographic dividend के बारे में ये पूरा आर्टिकल है। अब देखो ये आर्टिकल क्या है। आर्टिकल ये है कि अभी यूएन की कुछ टाइम पहले रिपोर्ट आई थी और यूएन की रिपोर्ट ने ये बोला कि अगले साल तक 2023 तक हम चाइना को बीट कर देंगे पॉपुलेशन में और हम मोस्ट पॉपुलस कंट्री बन जाएंगे। इसका मतलब क्या होता है कि इंडिया के पास सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन होगी और इंडिया का एक बेनिफिट ये है कि सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन यंग पॉपुलेशन या फिर वर्किंग एज पॉपुलेशन होने वाली है। और क्योंकि ये वर्किंग एज पॉपुलेशन होने वाली है इसीलिए ये हमारा डिविडेंड बन जाता है। डिविडेंड यानी कि गेन, प्रॉफिट, ठीक है। तो डेमोग्राफी जो वर्ड है ये पॉपुलेशन से रिलेटेड है और डिविडेंड का मतलब है प्रॉफिट। तो हमारा पॉपुलेशन हमारी प्रॉफिट कब बन सकता है? जब ये प्रॉपरली एजुकेटेड हो, प्रॉपर स्किल्ड हो, और इसी बारे में पूरा आर्टिकल है।
तो शुरुआत करते हैं इस आर्टिकल की। तो देखो यूएन रिपोर्ट जो आई उसने बोला, UN report world population prospect 2022 ये रिपोर्ट थी, इसने बोला कि बहुत जल्दी वर्ल्ड की जो पॉपुलेशन है वो 9.8 बिलियन हो जाएगी 2050 तक, और इसी के साथ 2023 में हम यहाँ पे चाइना को पीछा पछाड़ देंगे पॉपुलेशन के टर्म्स में। अच्छा, इसके साथ यहाँ पे ये भी समझ में आना चाहिए हमको कि हम यहाँ पे चाइना की जो पॉपुलेशन है, चाइना की पॉपुलेशन यहाँ पे नेचुरली राइज हुई है, ठीक है, और चाइना की पॉपुलेशन ज़्यादा नेचुरली तब राइज होती जब चाइना में इस तरह की वन चाइल्ड पॉलिसी नहीं होती। अगर चाइना की ये वन चाइल्ड पॉलिसी नहीं होती ना तो 2040 तक चाइना में भी 1.6 बिलियन लोग हो चुके होते, ठीक है। अभी चाइना में 1.4 बिलियन लोग हैं, लेकिन 1.6 बिलियन हो जाते अगर ये वन चाइल्ड पॉलिसी स्टार्टिंग से ही नहीं होती, ठीक है। और इसीलिए यहाँ पे वर्ल्ड की सेकेंड लार्जेस्ट इकोनॉमी होने का भी यहाँ पे इनको वो मिल जाता, बेनिफिट मिल जाता। कुल मिला के बेसिकली ये कहा गया है कि क्योंकि चाइना ने वन चाइल्ड पॉलिसी ले आए थे चाइना, और इसीलिए चाइना का जो नेचुरल ग्रोथ थी पॉपुलेशन की वो रुक गई, और इसीलिए इनको डेमोग्राफिक डिविडेंड का बहुत ज़्यादा फायदा नहीं मिला। ये वर्ल्ड की सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है, याद रखना चाइना, और इनको बहुत बड़ा फ़ायदा मिल जाता अगर ये वन चाइल्ड पॉलिसी नहीं होती। अभी क्या है ना, चाइना में पॉपुलेशन तो कम हो गई है, लेकिन मेजॉरिटी पॉपुलेशन वो बची है जो एल्डरली, मेजॉरिटी नहीं बोलूँगी, एक बड़ी चंक ऑफ पॉपुलेशन वो है जो एल्डरली है, जो ज़्यादा काम नहीं कर सकती, डिपेंडेंट है, ठीक है। तो इनका डेमोग्राफिक डिविडेंड वाला फेज जो है लगभग खत्म होने की कगार पे है, और अब हमारा डेमोग्राफिक डिविडेंड शुरू हो रहा है, तो हमें इस अपॉर्चुनिटी को जाने नहीं देना है, हमको चाइना से भी आगे बढ़ना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे चाइना जो है अपनी जो ऑनगोइंग पॉपुलेशन इम्प्लोजन है, पॉपुलेशन अब कॉन्ट्रैक्ट कर रही है इधर की, ठीक है। तो 2050 तक यहाँ पे सिर्फ 1.3 बिलियन पीपल रह जाएंगे, जिसमें से 500 मिलियन जो है वो 60 की एज को क्रॉस कर चुके होंगे। जबकि इंडिया की बात करें तो इंडिया में 2050 तक 1.7 बिलियन लोग होंगे, और इस 1.7 बिलियन में 330 मिलियन ही 60 की एज को क्रॉस करेंगे। तो समझ रहे हो चाइना में होंगे ही 1.3 बिलियन और इसमें से 500 बिलियन मिलियन जो है वो 60 प्लस होंगे। तो हमारे पास अभी भी एक बहुत बड़ा स्कोप होगा यंग एज पॉपुलेशन का, ठीक है। तो इंडिया जो है, इंडिया के पास ये डेमोग्राफिक डिविडेंड कम से कम 30 साल तक रहने वाला है, और इन 30 साल ही, ये 30 साल ही हमारे लिए डिटरमाइन करेंगे कि हम इकोनॉमिक लीग में कहाँ पहुँचते हैं, क्या हम लोअर मिडिल इनकम कंट्री ही रह, बनकर रह जाते हैं या फिर हम डेवलप्ड कंट्रीज की कैटेगरी में आते हैं। क्योंकि देखो चाइना ने अपने डेमोग्राफिक डिविडेंड को बहुत अच्छे से यहाँ पे यूज़ किया और सेकेंड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनाए चाइना, लेकिन हमारा अब टाइम आ रहा है और अब हमारे पास चाइना से भी बड़ी अपॉर्चुनिटी है। तो देखना ये होगा कि हम क्या करते हैं, ठीक है, हम कैसे इसको आगे बढ़ाते हैं। अब देखो इंडिया का जो पोटेंशियल वर्कफोर्स है अभी की डेट में 885 मिलियन है, ये होके बढ़ जा बढ़ के हो जाएगा 1.08 बिलियन, ठीक है। और यहाँ पे एक बिलियन से ज़्यादा पॉपुलेशन हमारी यहाँ पे यंग एज पॉपुलेशन होने वाली है, जो कि हमें बहुत ज़्यादा मदद करेगी अगर ये बेटर ट्रेंड और बेटर एजुकेटेड होगी। स्किल होना ज़रूरी है, एजुकेशन होना ज़रूरी है, तभी हमारे लिए एक डिविडेंड का काम करेगा ये, ओके। और हो सकता है हमें एक ग्लोबल इकोनॉमिक पावर भी बना दे, ओके।
इसके अलावा अभी देखो डिजिटाइजेशन हो रहा है, ऑटोमेशन हो रहा है, साथ में हम सप्लाई चेन, अर्बनाइजेशन, इन सब में शिफ्ट कर रहे हैं, डेमोग्राफिक शिफ्ट हो रहा है, सस्टेनेबिलिटी, इन सब चीज़ों में हम शिफ्ट कर रहे हैं। इसके चक्कर में हो सकता है कि हम 2.5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बन जाए बाय 2030 और इसमें मदद करेगी हमारी ये डेमोग्राफिक डिविडेंड। और साथ में ये इकोनॉमी अगर हम अक्वायर कर लेते हैं 2.5 ट्रिलियन डॉलर की, तो हमारे लिए 112 मिलियन जॉब्स भी क्रिएट हो जाएंगी, जो कि लगभग बहुत बड़ी अमाउंट ऑफ जॉब है, जो कि हमारे डेमोग्राफिक डिविडेंड को चेन कर पाएगी, चैनलाइज कर पाएगी। ओके, साथ में हमारा यहाँ पे ये भी पता चला, देखो अलग-अलग न्यूज़पेपर्स, अलग-अलग मैगजीन्स का रेफरेंस लिया गया है यहाँ पे, ये रेफरेंस आपके लिए ज़रूरी नहीं है, ठीक है, आपको बस पॉइंटर्स इकट्ठे करने हैं। ये भी कहा जा रहा है इंडिया के बारे में कि जैसे जैसे पेंडेमिक खत्म हुआ वैसे वैसे यहाँ पे समझ में आया कि जो फोर पिलर्स हैं वो बहुत अच्छे से यहाँ पे डेवलप हुई हैं। जैसे कि देखो सिंगल नेशनल मार्केट हमारे देश में बना है, इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो डेवलप हुई हैं, रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ हमारे देश में शिफ्ट देखने को मिला है और हम चाइना के ऊपर अब कम डिपेंड करते हैं इम्पोर्ट्स वगैरह वगैरह के लिए। IT sector काफ़ी अच्छा करा है और साथ में जो सेफ्टी नेट है, वेलफेयर जो है सोसाइटी का, वो भी हमने बढ़ावा उसको भी दिया है। तो ये सब कुछ जो है हमारे देश के डेमोग्राफी के लिए काफ़ी अच्छा है। इसके साथ इंडिया का जो बैड इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पर हमको काम करना और स्किल्ड वर्कफोर्स हमको बनानी है, तभी हम इस डेमोग्राफिक डिविडेंड का फ़ायदा उठा पाएंगे, वरना हम इसका फ़ायदा नहीं उठा पाएंगे। ओके, तो अगर हम यहाँ पे आगे बढ़ना चाहते हैं, ग्रोथ की तरफ बढ़ना चाहते हैं, तो हमको इस डेमोग्राफिक डिविडेंड को हेल्थ भी देना है, एजुकेशन भी देना है और अपने इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर भी काम करना है। तो अभी बहुत कुछ है जो चाइना के से बड़ा हमको देखना बाकी है, ठीक है। जैसे अभी देखो इंडिया जो है एक बहुत यंग कंट्री है और बहुत बेटर पोजीशन में है चाइना से। चाइना का ये जो डेमोग्राफिक डिविडेंड वाला फेज था नाइनटीन सेवेंटीज़ में शुरू हुआ था, उस टाइम चाइना जिस स्थिति में था उससे बहुत बेटर पोजीशन में आज इंडिया है। इंडिया अभी भी एक ओपन सोसाइटी है, इंडिया में मास प्रोटेस्ट हो सकते हैं, इंडिया में लोगों को, सिटीजन्स को यहाँ पे बोलने की आज़ादी है, ठीक है। इंडिया में डेमोक्रेसी एग्जैक्ट वे में चलती है, ठीक है। इंडिया में किसी को भी ट्रॉमेटाइज नहीं किया जाता जैसे चाइना में किया जाता था उस समय पे, ठीक है। और IT technology भी हमारे देश में काफ़ी अच्छे से, इंटरनेट भी काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है, ठीक है। सैटेलाइट इमेजिंग वगैरह हम हर क्षेत्र में, साइंस एंड टेक के क्षेत्र में भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। कोविड में भी हमने देखा कि हमने अपने पूरे एजुकेशन सिस्टम को भी रिवोल्यूशनाइज कर दिया है। ऑनलाइन एजुकेशन हमारे देश में आ गया है। आप जिस मीडियम से अभी पढ़ रहे हैं, जिस मीडियम से अभी ये editorial analysis देख रहे हैं, वो भी ऑनलाइन ही है। तो इंडिया का जो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है काफ़ी अच्छा काम कर रहा है, चाइना से बेटर है हम हर तरीके से। रिफॉर्म्स हमारे देश में जल्दी आए हैं, डेमोक्रेसी हमारे देश में जल्दी मैच्योर हुई है, ठीक है। और साथ में इंडिया ने ऐसे चाइना जैसी कोई वन चाइल्ड पॉलिसी भी नहीं लगाई है, यानी कि हमारे देश में वो दौर तो नहीं आएगा जैसा चाइना के इसमें आया है। चाइना में एल्डरली पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है और यंग पॉपुलेशन कम हो रही है, ठीक है। तो ये दौर हमारे देश में तो कम से कम नहीं आएगा क्योंकि हमने इस तरह की कोई पॉलिसी नहीं लगाई है।
अभी चाइना में क्या है, एक डिवाइड भी देखने को मिलता है रूरल एंड अर्बन पॉपुलेशन में, क्योंकि यहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन उस हिसाब का है, ठीक है। और इस चक्कर में क्या होता है कि यहाँ पे जो रूरल एरियाज हैं वो उसकी डेमोग्राफी उतनी ज़्यादा डेवलप नहीं होती, उधर एजुकेशन हेल्थ प्रॉपरली नहीं पहुँच रहा। लेकिन हमारे देश में ये इशू नहीं आना चाहिए, इसीलिए इंडिया को क्वालिटी स्कूलिंग में, हायर एजुकेशन में, हेल्थ में, सब जगह पे अर्बन एरिया और रूरल एरिया दोनों में इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है। तभी बाय 2050 जब हमारे देश में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन ग्रोथ हो रही होगी, उस टाइम हम इकोनॉमिक हिरार्की में सबसे टॉप पर भी हो सकेंगे। ओके, तो इंडिया को यहाँ पे ये जो इंक्रीज हो रही है पॉपुलेशन उसकी टेंशन नहीं लेनी है, हमको टेंशन ये लेनी है कि हमको इसे ट्रांसफॉर्म कैसे करना है डेमोग्राफिक डिविडेंड में। ओके, ये हमारी टेंशन होनी चाहिए। तो ये था पूरा article about the demographic dividend and the importance of demography. Okay, आगे बात करते हैं नेक्स्ट इशू जो है, देखो ये आज का इशू है। आज यहाँ पे एक न्यूज़ आई है, पेपर वन पेज वन पे ही आपको देखने को मिलेगी The Hindu में। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के पास गया है सेंटर, और सेंटर ने बोला हमारे देश में बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज फ्रीबी कल्चर को बढ़ावा दे रही हैं। फ्रीबी कल्चर क्या है, यानी कि बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज आप देखोगे यहाँ पे कोशिश करती हैं फ्री में चीज़ें बांटने की, जैसे फूड हो गया फ्री में बांट दिया, जॉब्स हो गई फ्री में बांट दी, अलाउंस हो गया, कोई अनएम्प्लॉयड है तो उसको अलाउंस बांट दिया, ठीक है, कोई हो गया तो उसके मंथली जो बिल्स हैं, लाइट के बिल, वाटर के बिल, वो सब माफ़ कर दिए, ट्रांसपोर्टेशन बिल माफ़ कर दिए, तो बहुत सारी चीज़ें चल रही है, एजुकेशन फ्री कर दी, ये सारी चीज़ें चल रही है। इनको कहा जा रहा है फ्री भी, ठीक है, यानी कि फ्री में आपको मिल रहा है, सब्सिडीज वगैरह फ्री में मिल रही है, ठीक है। तो इसके कारण सेंटर का कहना यह है कि इसके कारण क्या हो रहा है कि जो पुअर पीपल हैं उनको डिस्करेज किया जा रहा है कि आपको काम करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा, क्योंकि ये सब चीज़ें फ्री में मिल रही है इसीलिए हमारी इकोनॉमी के ऊपर भी प्रेशर पड़ रहा है, तो यहाँ पे हमको ऐसा नहीं करना चाहिए। इसको रेवड़ी कल्चर भी कहा जा रहा है, ठीक है, रेवड़ी कल्चर हमारे मोदी जी ने कहा रेवड़ी कल्चर हमारे देश में बहुत चल रहा है, ठीक है, मतलब फ्री में बंटती है ना रेवड़ियाँ, वही कल्चर हमारे देश में बहुत चल रहा है। तो इसी को लेकर सुप्रीम कोर्ट में एक पीआईएल लगाई और पीआईएल में यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला है सेंटर को कि सेंटर बताए भैया सेंटर का क्या सोचना है। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी बोला है कि फाइनेंस कमीशन बताए कि फाइनेंस कमीशन को क्या लगता है क्या करना चाहिए हमें, और अल्टीमेटली इसके ऊपर अब कुछ ना कुछ हमको स्टैंड लेना पड़ेगा क्योंकि हमारी इकोनॉमी कहीं ना कहीं अफेक्ट हो रही है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि एक स्पेशलाइज्ड बॉडी भी बनाएंगे इसके लिए, ठीक है। और अच्छा एक चीज़ और भी होती है इसमें कि है ना, जो भी पॉलिटिकल पार्टी फ्रीबीज बांटती है उसको ज़बरदस्ती वोट मिलते हैं, तो जनता का जो यहाँ पे व्यू है, जनता का डिसीजन है, वो भी अफेक्ट होता है इलेक्शन में। ओके, तो यहाँ पे पूरा जो आर्टिकल कल आया था, द editorial आया था The Hindu में, वो इसी के बारे में था, फ्रीबीज इशू के बारे में। तो हमारे मोदी जी ने जैसे रेवड़ी कल्चर की बात करी, ठीक है, इसमें हमारे सुप्रीम कोर्ट ने भी इसको एड्रेस किया, ठीक है, कि सुप्रीम कोर्ट ने भी समझा कि हाँ ये इशू तो है, अब देखो यहाँ पे जो ऑथर है उनका कहना है कि हम फ्रीबी कह किसको रहे हैं, हम यहाँ पे रेवड़ी कह किसको रहे हैं, फ्रीबी किसको कह रहे हैं। तो यहाँ पे इनका कहना ये है कि देखो फ्रीबी कल्चर के कुछ पॉजिटिव्स भी हैं, कुछ नेगेटिव्स भी हैं। यहाँ पे मेजरली ये पॉजिटिव्स की बात करती हैं, ठीक है। अब देखो मैं आपको पहले बताती हूँ कि इसके नेगेटिव्स क्या हैं, फिर हम इसके आगे बात करेंगे पॉजिटिव्स की। ओके, तो देखो पहली चीज़ तो ये कि जब आप फ्रीबी कल्चर को बढ़ावा देते हो तो उस टाइम पे क्या होता है कि जो भी पॉलिटिकल पार्टी यहाँ पे फ्रीबी कल्चर को बढ़ावा दे रही है वो यहाँ पे, यहाँ पे इलेक्शन के टर्म्स में फायदे में रहती है। एक तरह से वोट बैंक इकट्ठा करने की कोशिश हो रही होती है, ठीक है। तो वोट बैंक मिल जाता है, लेकिन उसके कारण क्या होता है, इकोनॉमी अफेक्ट होती है, फिस्कल डेफिसिट बढ़ने लगता है, स्टेट का जो फिस्कल डेफिसिट है, स्टेट का जो फिस्कल सिचुएशन है वो बिगड़ने लगती है, क्योंकि हर स्टेट में रीजनल पार्टीज और हर रीजनल पार्टी अपने अपने तरीके से फ्रीबीज बांट रही है और उसके चक्कर में क्या होता है, उनको वोट बैंक का लगा रहता है कि हमको वोट बैंक मिल जाएगा, इलेक्शन में जीत जाएंगे, लेकिन स्टेट की इकोनॉमी खराब हो जाती है और उस इकोनॉमी को सही करने में कई सारी गवर्नमेंट्स आके चली जाती है, लेकिन इकोनॉमी ठीक नहीं हो पाती, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस नहीं हो पाते, और साथ में हमारे मैक्रो इकोनॉमी को भी तो अनस्टेबल कर देती है ये चीज़, ठीक है, हमारे पूरे देश की इकोनॉमी को भी तो अनस्टेबल कर देती है, ठीक है, क्योंकि हमारे एक्सपेंडिचर्स इतने होते हैं। ओके, अब यहाँ पे पॉजिटिव्स की भी बात है। अब इस आर्टिकल में मेनली पॉजिटिव्स की बात की हुई है। बेसिकली कहा गया है कि आप फ्रीबी कह किसको रहे हैं, आप यहाँ पे किसी को टीवी नहीं दे रहे हैं, आप यहाँ पे किसी को गोल्ड की चेन नहीं दे रहे हैं, आप यहाँ पे बांट रहे हैं तो फूड बांट रहे हैं, फूड ग्रेन्स बांट रहे हैं। यहाँ पे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना जो हमने चलाई थी कोविड के दौरान, इसमें हमने क्या किया था, फूड ग्रेन्स बांटे थे फ्री में। ओके, और यही था, यही इकलौता हमारे देश की सबसे बड़ी सक्सेस थी कि हमने यहाँ पे लोगों को ऐसे टाइम पे मदद करी जब बाकी जन, बाकी गवर्नमेंट्स ने लोगों को छोड़ दिया था मरने के लिए, ठीक है। तो हमारे देश में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना ने बहुत अच्छा काम किया। वैसे ही पीडीएस ने भी काम किया, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम ने। यहाँ पे हमने धीरे से पहले पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम सब कम लोगों के लिए था, बीपीएल कैटेगरी के लिए था। आगे जाके हमने नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट लाए हम 2013 में। इसमें क्या हुआ कि इसमें लगभग 75% रूरल पॉपुलेशन और लगभग 50% अर्बन पॉपुलेशन को कवर किया गया फूड सिक्योरिटी के लिए। इसके साथ यहाँ पे सिर्फ इतना ही नहीं, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना ही नहीं, यहाँ पे इसके साथ मनरेगा भी आई। मनरेगा में हमने लोगों को एम्प्लॉयमेंट दी, ठीक है, कम यहाँ पे काम पे अनस्किल्ड चीज़ों में वेजेस देना स्टार्ट किए, ये भी तो आपने फ्रीबीज ही एक तरह से मानोगे इसको। इसके बाद मिड डे मील स्कूल में आपने स्टार्ट किया, ठीक है, आपने बच्चों को फूड ग्रेन दिया, आपने बच्चों को खाना खिलाया, ठीक है। इसके साथ एजुकेशन में हम आरटीई लेके आए हैं, राइट टू एजुकेशन, ठीक है, जिसमें हम फ्री एजुकेशन को प्रमोट करते हैं। तो ये सब फ्रीबीज नहीं है, ये सब रेवड़ी कल्चर नहीं है। ऑथर का कहना है ये बड़े इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, क्योंकि हमारे गवर्नमेंट अगर इसको भी फ्रीबी कहने लग जाएगी या इसको हम अपने पॉलिटिकल एरिना में फ्रीबी बोलने लग जाएंगे तो एक एलाइट कल्चर डेवलप हो जाएगा, जिसमें पुअर पीपल को ऐसा देखा जाएगा कि ये जानबूझ के कुछ काम नहीं करते हैं, पुअर पीपल जानबूझ के अनप्रोडक्टिव हैं और पुअर पीपल को एक अनप्रोडक्टिव फोर्स के फॉर्म में देखा जाने लगेगा, डिपेंडेंट फोर्स के फॉर्म में देखा जाने लगेगा, जो कि गलत होगा।
हमारे देश में आप देखोगे हमारे प्रियम्बल में ही लिखा हुआ है सोशलिस्ट रिपब्लिक है हम, ठीक है। सोशलिस्ट, सोशलिस्ट का मतलब ये है कि जिनको ज़रूरत है हम उनको यहाँ पे कुछ चीज़ें प्रोवाइड करें, उनका वेलफेयर प्रोवाइड करें। हमारे देश में जो डीपीएसपी है वो इसी की बात करता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑथर का कहना ये है कि इसमें कुछ गलत नहीं है, ठीक है, इसमें कुछ खराब नहीं है। अगर हम मिड डे मील, मनरेगा, इनके थ्रू अगर लोगों को मदद कर सक रहे हैं, पावर्टी कम करने में मदद कर सक रहे हैं, तो अच्छी बात है। और डाटा भी ये कहता है कि इन सब स्कीम से पावर्टी कम हुई है, इकोनॉमिक ग्रोथ हमारे देश में बढ़ी है, ह्यूमन डेवलपमेंट हुआ है, और अल्टीमेटली यही तो हमारे काम आएगा। अभी हमने एक editorial देखा, डेमोग्राफिक डिविडेंड कैसे डेवलप होगा, इन्हीं से तो डेवलप होगा। अगर आप इनको छोड़ दोगे मरने के लिए, न्यूट्रिशन इनको नहीं मिलेगा, हेल्थ नहीं मिलेगी, एजुकेशन नहीं मिलेगा, तो कल को जो हमारे पास यंग पॉपुलेशन होगी वो किस काम की, जब उन, उनके पास ये बेसिक चीज़ें ही नहीं है। तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है डेमोग्राफिक डिविडेंड बनाने के लिए। अब यहाँ पे ये कहा जाता है कि फ्रीबी ही अगर आपको बोलना है तो आप ये बोलो ना कि जो कॉर्पोरेट टैक्स आप माफ़ कर देते हो, ठीक है, बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, बड़े बड़े इंडस्ट्रियल हाउसेज हैं, उनका टैक्स आप माफ़ कर देते हो, उस अगर उस टैक्स को भी आप नहीं माफ़ करो तो कम से कम पाँच लाख करोड़ रुपए पर ईयर आपके बचे हैं, ठीक है। और यहाँ पे कुछ बजट के डाटा भी ये दिखाते हैं कि जैसे जैसे इंडस्ट्रीज का प्रॉफिट बढ़ रहा है वैसे वैसे टैक्स इनके ऊपर कम लग रहा है। अगर आप इनके ऊपर टैक्स ज़्यादा लगाओ तो यहाँ पे ये चीज़ होगी जो आपकी इकोनॉमी को बचाएगी। अगर आप ये बोलो कि फ्रीबी कल्चर बिल्कुल ही ख़त्म कर दो तो ये आपकी इकोनॉमी को नहीं बचाएगा। तो फ्रीबी भी डिपेंड करता है कि कौन सा किस तरह का फ्रीबी है, ठीक है। आपके लिए बहुत ज़रूरी है, ग्रोथ के लिए ज़रूरी है, हमारे देश में ग्रोथ के लिए ज़रूरी है, हमारे देश की डेमोग्राफी को डेवलप करने के लिए बहुत ज़रूरी है, स्पेशली उन एरियाज में जो लेस डेवलप्ड हैं, ठीक है, लेस डेवलप्ड स्टेट्स हो गए, लेस डेवलप्ड रीजन हो गए, वहाँ पे इनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इन फ्रीबीज की। और साथ में पॉपुलेशन की भी कुछ एक्सपेक्टेशन है अपनी गवर्नमेंट से, ठीक है। हमारा देश एक सोशलिस्ट कंट्री है, सोशलिस्ट रिपब्लिक है, डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट रिपब्लिक है। साथ में हमारा मेन एम गवर्नमेंट का क्या है, वेलफेयर है। तो वेलफेयर के लिए अगर आपको कुछ चीज़ें, कुछ बेसिक चीज़ें अगर आपको फ्री में देनी पड़े सब्सिडी के फॉर्म में, तो इसमें कुछ गलत नहीं है। तो अगर सुप्रीम कोर्ट भी बोलता है कि ये फ्रीबी कल्चर खत्म करना है, तो पहले डिसाइड करना पड़ेगा कि फ्रीबी एग्जैक्टली हम किसको मान रहे हैं, ठीक है। फ्रीबी ये सारी बेसिक चीज़ों को फ्रीबी नहीं मानना चाहिए हमको, ये बेसिक चीज़ों को हमको रेवड़ी नहीं मानना चाहिए, ओके। तो बेसिकली बात ये हो रही है कि जो रिच हैं उनसे आप उनको मत माफ़ करो ना कॉर्पोरेट टैक्स। आप जो पुअर पीपल को छोटी छोटी चीज़ें दे रहे हो उनको क्यों काउंट कर रहे हो, पीडीएस को क्यों काउंट करो इसमें, ठीक है, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट को क्यों काउंट करें हम इसमें, ओके। यही है जो हमारे देश को बचा के रखा हुआ है जिन्होंने, ओके। तो ये था पूरा article about freebie culture. Now आप लोगों के लिए मेन्स का क्वेश्चन है प्रैक्टिस के लिए, critically examine the impact of freebie culture on India. तो यहाँ पे क्रिटिकली एग्जामिन है यानी कि आपको एडवांटेज, डिसएडवांटेज, चैलेंजेस, अपॉर्चुनिटीज सब कुछ यहाँ पे एड्रेस करना है फ्रीबी कल्चर के बारे में। 150 वर्ड्स का ये आंसर है। I expect the answers by today on our Telegram channel और I will be waiting for this. And आप लोग एक दूसरे के आंसर्स रिव्यू ज़रूर करना और उन्हीं के आंसर्स मैं रिव्यू करूंगी जो एक दूसरे के आंसर्स रिव्यू करेंगे, ओके। तो that was all for today. अगर लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करना, comment ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलना। That was all. Thank you for watching and have a very good day.